वगर दो सवाल क्या है? वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, हिंदुस्ताइन की जनता को बताना चाहता हूँ जब भी चोरी होती है, चोर छुपके आते हैं शुश्मा जी ने जो काम किया है, छुपके किया है मिनिस्ट्री में एक व्यक्ति को नहीं मालूम था कि शुश्मा जी ये काम करने जारी थी दूसरा, जब भी चोरी होती है, फाइनशल ट्रांसफर होता है पैसा कहीं से कहीं जाता है शुश्मा जी के परिवार को, पती को, उनकी बेटी को ललित मोदी जी ने पैसा दिया है वो देश को बता दे कितना पैसा उनको मिला है ललित मोदी जी ने उनके परिवार को कितना पैसा दिया है ये भी बता दे, धन्यवाद बड़ा आरूप लगा रहे है राहूल गांधी और उन्होंने ये भी कहा कि क्या सौनिया जी भी यही करती सिर्फ दो सवाल उफते हैं पहली बात सौनिया जी यह नहीं करते है मगर दो सवाल क्या है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ इंदुस्तान की जनता को बताना चाहता हूँ जब भी चोरी होती है चोर शुप के आते है शुष्मा जी ने जो काम किया है शुप के किया है मिनिस्की में एक व्यक्ति को नहीं मालूम था कि शुष्मा जी ये काम करने जारी थी दूसरा जब भी चोरी होती है फाइनांशल ट्रंसफर होता है पैसा कहीं से कहीं जाता है शुष्मा जी के परिवार को पती को उनुकी बेटी को ललित मोदी जी ने पैसा दिया है वो देश को बता दे कितना पैसा उनको मिला है ललित मोदी जी ने उनके परिवार को कितना पैसा दिया है ये भी बता दे धन्यवाद कॉंग्रिस अपादियक राहुल गांधी को आप सुन रहे थे बड़ा हमला सुशमस्वराज पर उन्होंने बोल दिया है और कहा है कि ना सिर्फ चोरी छुपे चोरों की तरह ललत मोदी की मदद की गई बलके फानाशल ट्रांसफर भी हुए हैं सुशमस्वराज के पती और बेटी को ललत मोदी ने कितने पैसे ट्रांसफर किये हैं ये भी सुशमस्वराज बता दे बड़ा हमला राहूल गांधी ने बोला है चोरी छुपे मदद की गई मिनिस्ट्री में किसी को भी नहीं पता था कि ललत मोदी की वो मदद कर रही है रजट माई साथ लगातार जुड़े हुए रजट बहुत बड़ा हमला राहूल गांधी ने बोला है बड़ा हमला होने की बात करी थी वो माई साथ लगातार जुड़े है तो आज राहूल गांधी ने जो आरोप लगा रहे हैं ये बड़े आरोप है बड़ा आरोप की चोरी छुपे मिनिस्ट्री में किसी को नहीं बता था ललत मोदी की मदद की सुष्मा स्वराज ने और ना सिर्फ ये फिनांशल ट्रांसफर्स क्या हुए है वो भी बता दे सुष्मा स्वराज ये राहूल गांधी ने कहा है